नमस्कार, MP News में आपका एक बार फिर बहुत-बहुत स्वागत है, मैं हूँ महिंद्र सिंग और प्राइम टाइम की तमाम खबरे लेकर एक बार फिर हम आप सभी के समक्ष हाजिर हैं यदि हम बात करें मध्यप्रदेश की, तो चुनावी सवर में आज बड़ी खबर इंदौर से निकल कर आई, इंदौर में आज कॉंग्रेसी जंडे लगातार लहरा रहे थे, कारण साफ था कॉंग्रेस के राष्ट्री अध्यक्ष राहूल गांदी का इंदौर में रोडशो निकला, जी हाँ रोडशो पर राहूल गांदी ने सियासी ताकत भी दिखा दी और कॉंग्रेस के तमाम टिकेट के दावेदारों ने भी मंचों के जरीए अपने एक राष्ट्री अध्यक्ष का जो शीला स्वागत भी किया, देखिए एक खास रिपोर्ट इंदौर के दिल राजवाड़ा पर राहूल गांदी को आप सीधे देख सकते हैं किस तरह से बड़ी तादात में यहाँ पर लोग जुटे हैं और सीधे अब राहूल यहाँ पर जनता से बात करने वाले हैं चुनावी सवर में कहा जा सकता है कि कॉंग्रेस के राजवाड़ा पर आप देख सकते हैं कि राहूल गांदी का किस तरह से जनता के बीच में यह राजनीती का रंग चुनावी सवर में नजर आ रहा है आप देख सकते हैं बड़ी तादात में लोग यहाँ पर अपने हाथों में मुबाइल फोन लिये हुए हैं जो कि राहूल गांदी के हर एक पल को अपने वीडियो कैमरे में कैट करना चाते हैं राहुल गांदी के भाशन को यहां पर अपने मोबाइल में कैट करना चाते हैं जहां एक और इन दोर के दिल राजवाड़ा पर कॉंग्रेसी जंडे लहरा रहे हैं तो वहीं दूसरी तरफ बड़ी तादात में शेत्री की जनता भी यहां पर राहुल गांदी को सुनने के लिए पहुंची है आप देख सकते हैं किस तरह से बड़ी तादात में लोग यहाँ पर जमा है और राजवाड़ा पर राहूल गांदी का सीधा नजारा आप देख पा रहे हैं तो कहा जा सकता है कि चुनावी समर में एंपी के महासंगरा में राहूल गांदी कॉंग्रेस को सियासी ऑक्सिजन देने में तो काम्याब नजर आते हैं इन दोर की सडकों पर आज चुनावी समर में कॉंग्रेस अंद्यक्ष राहूल गांदी का रंग चर्दा नजर आ रहा है आप मेरे ठीक निशे देख पा रहे होंगे कि किस तरह से यहाँ पर रोड शो का विहंगम नजारा आप देख पा रहे हैं किस कदर यहाँ पर भीड उम करने के लिए अपनी सियासी उर्जा भी दिखा रहे हैं सबसे बड़ी बात यह है कि यह इंदौर का वो पुराता निलाका है जहां पर से राहूल गांदी का काफिला फिलहाल गुजर रहा है यह इंदौर की विदानसभा एक और विदानसभा शित्रकवांग चार का वो हिस जिसे बीजेपी अपना अहोद्या यानि कि अपना गड़ मानती है वही पर राहूल गांदी को यहां पर सेंद मारी के लिए भेजा गया है यह भी कहा जा रहा है कि कॉंग्रेस की रण नीती है कि इंदौर के पुरातन इलाके में खास दौर पर परमपरिक इलाके में जो है राहूल गांदी को दिखाया जा सके और राहूल गांदी के इस रोल शो के जरिये कॉंग्रेस भी कही तक ही शक्ति प्रदर्शन करती दिखाई दे रही है आप देख सकते हैं कि जिस चुनावी रद पर राहूल गांदी सवार है उस पर कॉंग्रेस के तमाम नेता हैं आप बिल्कुल बाई तरफ जो है चुनाव अभियान समीती के आध्याक्ष जोती राजित्ति सिंधिया ने मोर्चा समाला हुआ है इसी की तरह जो है यहाँ पर आप प्रदेश कारेकारी अध्याक्ष जीदू पटवारी भी आपको नजर आ रहे हैं अब देख सकते हैं कि यहाँ और राहूल गांदी के रोड़ शो की रणनीती का जो रोड मैप यहाँ पर तयार किया गया था वो पूरी तरह से यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है यह भी कहा जा रहा है कि किस तरह से यहाँ पर सुरक्षा के चाथ चौबंद इंतजामात किये गए हैं और आप देख सकते हैं कि किस तरह से किस तरह से यहाँ पर जो है कॉंग्रेस के राष्टिया द्यक्ष के स्वागत के लिए जनता जनार्दन जो है कार्यकरता जो है यहाँ पर उमरते हुए नजर आ रहा है है आज देख सकते हैं कि किस तरह से पुलिस और प्रशासन के कड़े इंतजामों के बीच से जो है राहूल गांदी का काफिला गुजर रहा है और यहीं है मध्यप्रदेश में कॉंग्रेस और भारती जनता पार्टी के बीच का महा संग्राम का वो नजारा जो कि मध्यप्रद अज़ेश में सकता विरोधी लहर यानि कि अंटी इंकंबंसी फैक्टर की कहानी को भी बया करता है विलाल कैमराबरस नारून यादव के साथ पहेंद सिंग एंपिनियों जुन्दौर